Hello everyone, welcome to Saroj Mishra's YouTube channel. में यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। नेवी चिल्ड्रन स्कूल से टीचर recruitment एडवर्टीजमेंट रिलीज हुई है। इसमें NTT की पोस्ट है, PRT जनरल है जिसमें सभी अप्लाई कर पाएंगे। tgt बहुत सारे सब्जेक्ट हैं, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए भी काफ़ी सब्जेक्ट्स हैं और इसमें 50 इयर्स अपर एज लिमिट रहती है, मतलब काफ़ी कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर पाते हैं और female कैंडिडेट के लिए शायद और भी रिलैक्सेशन एज में मिलने वाली है। यहाँ पर आपको फीस पेमेंट नहीं करनी है, फीस पेमेंट नहीं होगी यहाँ पर कुछ भी, सिंपल एप्लीकेशन प्रोसेस है। तो पूरी इन्फॉर्मेशन आपको वीडियो में ही प्रोवाइड कर दी जाएगी। सबसे पहले जानेंगे कि क्या-क्या पोस्ट आए और फिर वैकेंसीज क्या कहाँ पर आई है, कैसे अप्लाई करना है, कहाँ पर आप खुद चेक कर सकते हैं, वेबसाइट तक कैसे पहुँचेंगे, एडवर्टीजमेंट कैसे देखेंगे, फॉर्म कहाँ है, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको वीडियो में ही प्रोवाइड कर दी जाएगी। सबसे पहले जो वैकेंसी है वो है post graduate teacher English subject के लिए। इसके बाद नीचे स्क्रॉल करते जाते हैं तेजी से, तो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर इंग्लिश के बाद pgt बायोलॉजी की पोस्ट है। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर बायोलॉजी के बाद पोस्ट ग्रेजुएट टीचर फिजिक्स की पोस्ट है and post graduate teacher physical education की पोस्ट है जिसमें एमपेड वाले कैंडिडेट। इसके बाद शुरू हो जाता है tgt. पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के बाद प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक tgt से स्टार्ट करते हैं। tgt इंग्लिश की वैकेंसीज हैं और इसके अलावा ट्रेन ग्रेजुएट टीचर मैथमेटिक्स की वैकेंसी है, ट्रेन ग्रेजुएट टीचर साइंस की वैकेंसी है, ट्रेन ग्रेजुएट सॉरी tgt के बाद PRT शुरू होता है। PRT जनरल में तो सभी अप्लाई कर पाएंगे जिनके पास भी बीएड है। यहाँ पर देखें अभी PRT में बीएड, डीएड, डीएलएड सभी अप्लाई कर सकते हैं। और इसके बाद जो है ना PRT हिंदी की भी वैकेंसी अलग से है और बाल वाटिका टीचर मतलब कि प्री primary teacher की वैकेंसी है जिसमें कि मॉन्टेसरी ट्रेन, नर्सरी ट्रेन या फिर बीएड नर्सरी या फिर एक अर्ली चाइल्ड एजुकेशन प्रोग्राम करके होता है वो भी है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। आईटी असिस्टेंट की वैकेंसी है जिनका आईटी से रिलेटेड कुछ क्वालिफिकेशन है वो यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। तो ये काफ़ी सारी वैकेंसीज आपने देखी, वैकेंसी आई कहाँ से वो चेक करेंगे। नेवी चिल्ड्रन स्कूल पोरबंदर से वैकेंसीज आई हुई है। अगर पोरबंदर आप जानते भी होंगे कि पोरबंदर गुजरात स्टेट में, तो नेवी चिल्ड्रन स्कूल पोरबंदर से वैकेंसीज आई हुई है। अब सबसे पहले समझेंगे कि आप ये एडवर्टीजमेंट कैसे देख सकते हैं। तो जो प्रोसेस मैं आपको बताऊंगी उसके थ्रू आप वेबसाइट पर भी पहुंचेंगे और एडवर्टीजमेंट भी देख पाएंगे। इसके पहले क्वालिफिकेशन चेक करेंगे, हाउ टू अप्लाई ये चेक करेंगे और एंड में देखेंगे कि आप वेबसाइट कैसे लोकेट कर सकते हैं। इसके recruitment आपको recruitment सेक्शन में आपको फॉर्म मिल जाएगा। recruitment सेक्शन में आपको फॉर्म के साथ में एडवर्टीजमेंट भी मिलने वाली है। फॉर्म आपको दिखा देती हूँ मैं। अप्लाई दो तरीके से करना है, एक ईमेल से भी भेजना है और हार्ड कॉपी भी भेजना है। ये एडवर्टीजमेंट है। एडवर्टीजमेंट 5 पेजेस की है जिसमें सिर्फ क्वालिफिकेशन लिखा हुआ है, सैलरी इन्होंने मेंशन नहीं की हुई है।
नेवी चिल्ड्रन स्कूल Porbandar, advertisement for filling up the post at posts at Navy Children School Porbandar. And ये जो है ना शॉर्ट में देखना चाहे तो PGT English, biology, physics and physical education, TGT में इंग्लिश, मैथ, साइंस, PRT में general, Bal Vatika teacher and IT assistant. All appointments are on contract basis. Eligible candidate may download the application form and submit the same along with resume to. तो पहले तो ईमेल से भी आपको दो तरीके से अप्लाई करना है और दोनों ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि एक कर देंगे एक तरीके से अप्लाई तो हो जाएगा। इसमें मेथड वन और मेथड टू दोनों मैंडेटरी है, क्योंकि यहाँ पे इन्होंने एंड यूज़ किया हुआ, देख रहे हैं आप, एंड और नहीं यूज़ किया है। मतलब सबसे पहले फॉर्म जो दिखाया मैंने आपको, फॉर्म डाउनलोड आप करेंगे। फॉर्म डाउनलोड करने के बाद आप भरेंगे, इसे टाइप तो हो रहा नहीं है मुझे लग रहा है, तो डाउनलोड टाइप नहीं हो रहा है तो इसे डाउनलोड करेंगे। कैपिटल लेटर में फिल कर लें। फिल करने के बाद एक बायोडेटा भी होगा आपके पास अपडेटेड, वो दोनों स्कैन कर लें। सिंगल पीडीएफ में कन्वर्ट करके इस ईमेल आईडी पर आप भेजेंगे। ईमेल पे तो आपने भेज ही दिया। अब इसके बाद जो है ना हार्ड कॉपी भी भेजने के लिए बता रहे हैं, जहाँ पर करियर विद अस में आपको फॉर्म मिल रहा है ना, वहीं पर बता रहे हैं ये डिटेल ऑफ वैकेंसीज, जहाँ पर देखिए click here to download, advertisement यहाँ से डाउनलोड करना है, फॉर्म यहाँ से डाउनलोड करना है। यहीं पे बता रहे हैं पॉइंट नंबर थ्री पर कि आप दो पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। होता है ना, आपको लग रहा है कि आप PRT के लिए भी अप्लाई कर लें और ट्रेन ग्रेजुएट टीचर के लिए भी कर लें या tgt के लिए भी कर लें, pgt के लिए भी कर लें, तो वो आप अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि फ्री एप्लीकेशन है तो। लेकिन दो ही पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे आप। और ईमेल से तो आप अप्लाई करेंगे ही, उसके बाद जो हार्ड कॉपी है बायोडेटा और एप्लीकेशन फॉर्म की हार्ड कॉपी वो इस एड्रेस पर भी आप भेजेंगे। Application form can be downloaded in M S Word format and from download section. कौन सा पोस्ट अप्लाई करें ये ज़रूर, अगर एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे तो फिर दो अलग अलग बार आपको ईमेल करना पड़ेगा, दो अलग अलग बार आपको इस एड्रेस पर अलग अलग एनवेलप में भेजना पड़ेगा। हार्ड कॉपी आप कैसे भेजेंगे? हार्ड कॉपी तो आपको गवर्नमेंट पोस्ट ऑफिस चले जाएं, वहाँ पर आप रजिस्टर्ड पोस्ट से भेज दें या स्पीड पोस्ट से भेज दें। चलिए अब देख लेते हैं कि लास्ट डेट क्या है एप्लीकेशन की, और अगर इन्होंने हम्म, लास्ट डेट काफ़ी टाइम है अभी, थर्टी एट नवंबर दिया, तीस नवंबर तक का वक्त दिया हुआ है, तो तीस नवंबर तक आप आवेदन कर सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो तीस नवंबर तक आप आवेदन कर पाएंगे। चलिए अब बात कर लेते हैं एज क्राइटेरिया एंड क्वालिफिकेशन की। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए जैसा सभी जगह होता है, मास्टर डिग्री में आपका होना चाहिए, रेगुलर कोर्स होना चाहिए, 55% या अबव मार्क्स रिलेटेड सब्जेक्ट में, यानी कि एम ए इंग्लिश होना चाहिए, बी एड होना चाहिए, और बी एड में भी बोल रहे हैं कि 50% या 50% या अधिक अंक होने चाहिए। और आपने जो सब्जेक्ट चूज़ किया है अप्लाई करने के लिए, वो आपने सीनियर सेकेंडरी एंड ग्रेजुएट मतलब इंग्लिश आपने ट्वेल्थ में और ग्रेजुएशन दोनों जगह पढ़ा होना चाहिए। फिफ्टी ईयर्स तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर सभी सब्जेक्ट के लिए सेम है, सिर्फ थोड़ा सा सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन देखना पड़ेगा। जैसे बायोलॉजी है तो उसमें जूलॉजी एंड बॉटनी दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और मास्टर डिग्री 55 परसेंट या above marks related subject, BEd 50 percent या अबव मार्क्स रिलेटेड सब्जेक्ट, ऐसा होना चाहिए पोस्ट ग्रेजुएट टीचर स्नातकोत्तर शिक्षक के लिए। 50 साल 50 इयर्स तक के कैंडिडेट कहीं से भी ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। ट्रेन ग्रेजुएट टीचर के लिए 50 इयर्स तक के कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। बैचलर डिग्री होना चाहिए रिलेटेड सब्जेक्ट में, 55 परसेंट या अबव मार्क्स के साथ में बीएड होना चाहिए, बस इतना ही है। CTET वगैरह नहीं मांग रहे हैं, CTET वगैरह नहीं। और आपने ट्वेल्थ में ये सब्जेक्ट पढ़ा होना चाहिए, जैसे कि आप कौन सा सब्जेक्ट है, tgt इंग्लिश। अगर आप tgt इंग्लिश के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आप जो है ना सीनियर सेकेंडरी में tgt आपने पढ़ा होना चाहिए। तो tgt मैथ्स के लिए भी वैसे ही रहेगा, ग्रेजुएशन मैथमेटिक्स से 55 परसेंट या अबव मार्क्स के साथ में, और बीएड होना चाहिए आपका 50 परसेंट या अबव मार्क्स के साथ में, एंड ट्वेल्थ पास आपका होना चाहिए मैथमेटिक्स से, मतलब ट्वेल्थ में सॉरी मैथ्स होना चाहिए। तो tgt के लिए ऐसे ही रहेगा। साइंस के लिए आपका कॉम्बिनेशन रहेगा, कॉम्बिनेशन नहीं है यहाँ पर, आपको आप काफ़ी ऑप्शन दिया है, जूलॉजी है या केमिस्ट्री या फिर बायोलॉजी, इसमें तीनों पढ़ा होना ज़रूरी नहीं है, कॉम्बिनेशन नहीं दिया इन्होंने, स्लैश दिया, देख रहे हैं आप, स्लैश यूज़ किया, मतलब या तो जूलॉजी या तो केमिस्ट्री या तो बायोलॉजी से आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है 55 परसेंट या अबव मार्क्स के साथ में, आपने बीएड किया है 50 परसेंट या अबव मार्क्स के साथ में, ट्वेल्थ आपने पास किया हुआ है जिसमें कि साइंस ज़रूर पढ़ा है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। CTET या टेट बिल्कुल नहीं मांग रहे हैं। PRT के लिए देखें यहाँ पे ट्वेल्थ पास ऑप्शन शायद नहीं है, ट्वेल्थ हाँ है, तो ट्वेल्थ पास से ही शुरू करते हैं। अगर ट्वेल्थ पास है आप आर्ट्स साइंस कॉमर्स किसी भी स्ट्रीम से 55 परसेंट या अबव मार्क्स के साथ में, और आपने दो साल वाला diploma in element D L Ed किया है या बी एल एड किया है 50 परसेंट या अबव मार्क्स के साथ, तो अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस ज़रूरी नहीं है। या फिर अगर ग्रेजुएशन है आपका किसी भी सब्जेक्ट से, PRT में तो कोई सब्जेक्ट का रेस्ट्रिक्शन है ही नहीं, तो अगर आप ग्रेजुएट हैं किसी भी विषय से 55 परसेंट या अबव मार्क्स के साथ आप ग्रेजुएट हैं, इसके साथ में अगर आप बीएड हैं तब भी अप्लाई कर सकते हैं PRT के लिए, अगर डीएलएड है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं PRT के लिए। आपको कहीं पर भी ना ये ज़रूरी नहीं है, CTET या टेट ज़रूरी नहीं है, एक्सपीरियंस ज़रूरी नहीं है। क्या लिखा है इन्होंने, प्रेफरेंस देंगे अगर एक्सपीरियंस है तो ऑफकोर्स वो तो होता ही है, पर अगर किसी के पास एक्सपीरियंस है, समझ लें एक्सपीरियंस एसेंशियल नहीं है, ज़रूरी नहीं है। अगर किसी के पास मान लेते एक्सपीरियंस है बट उनकी इंटरव्यू अच्छी नहीं गई, उनका बिल्कुल इंटरव्यू अच्छा नहीं गया, क्वेश्चन, तो फिर वो उस एक्सपीरियंस का कोई मतलब नहीं है। वेटेज तभी देंगे जब इंटरव्यू भी अच्छा जाएगा, तो इसलिए जो अच्छा इंटरव्यू में परफॉर्म करेंगे या रिटन टेस्ट में परफॉर्म करेंगे उनके सिलेक्शन के चांसेस हमेशा ज़्यादा रहेंगे। हाँ, अगर इन्होंने ये लिख दिया है कि एसेंशियल है, ज़रूरी है एक्सपीरियंस, फिर तो कुछ नहीं कर सकते थे, बट यहाँ ऐसा कुछ भी नहीं लिखा है, विदाउट एक्सपीरियंस भी आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। PRT हिंदी के लिए भी सेम रहेगा, सीनियर सेकेंडरी आपने किया हुआ है 55% या सेम है, बिल्कुल सेम है। बाल वाटिका टीचर के लिए भी ट्वेल्थ पास है, अगर आप 55% या अबव मार्क्स आर्ट्स साइंस कॉमर्स किसी भी स्ट्रीम से, दो साल वाला NTT कोर्स है या pre school education Montessori train है या फिर अर्ली चाइल्ड एजुकेशन प्रोग्राम से किया हुआ है आपने, टीचर ट्रेनिंग बीएड नर्सरी किया हुआ है आपने 50% या अबव मार्क्स के साथ, तो बिल्कुल आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। 50 इयर्स तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो ये हो गया। अच्छा, एक फिजिकल एजुकेशन वाली जो पोस्ट होती है ना, फिजिकल एजुकेशन वाले में बीएड की ज़रूरत नहीं होती, उसमें एमपेड लगेगा। एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ आईटी असिस्टेंट के लिए डिप्लोमा इन आईटी या हार्डवेयर मेंटेनेंस है, या ट्वेल्थ आपने विद आईटीआई या सर्टिफिकेट कोर्स इन आईटी और हार्डवेयर मेंटेनेंस, तीन साल का एक्सपीरियंस है तो देख लें जिनके पास है। तो ये हो गया। अब यहाँ पे कुछ लिखा है बीएड डिस्टेंस वालों के लिए, candidate who have acquired BEd in distance education mode before the year 2014 and possessing five और मोर, अगर डिस्टेंस से भी आपने बीएड कर लिया होता है ना, पत्राचार से आप लोग कॉरेस्पॉन्डेंस से कर लेते हैं, घर में बैठते हैं तो लगता है टाइम वेस्ट हो रहा है तो आप पत्राचार से कर लेते हैं, कई बार आप जाके रेगुलर कोर्स नहीं कर पाते, खास करके फीमेल्स जो हैं जिनके बच्चे होते हैं छोटे या ऐसे रिमोट एरिया में पढ़ते हैं, तो आपने नहीं किया है, रेगुलर नहीं किया है बीएड, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर 2014 के पहले ही आपने बीएड कर लिया है पत्राचार से, कॉरेस्पॉन्डेंस से, और पाँच साल का आपके पास एक्सपीरियंस भी है, तो ऐसे कैंडिडेट को वो लेंगे, अदरवाइज फिर बीएड अगर एक्सपीरियंस नहीं है। चलिए अभी बात कर लेते हैं कि एडवर्टीजमेंट आप देखेंगे कहाँ से। सबसे पहले अभी नेवी चिल्ड्रन स्कूल पोरबंदर वेबसाइट आपको गूगल पे टाइप कर लेना है। मैं ऐसे ही करती हूँ, अगर बड़ी कोई ऑर्गेनाइजेशन है तो विकीपीडिया से लेती हूँ, अगर छोटा-छोटा स्कूल है, फीस मांग नहीं रहे हैं तो कोई टेंशन नहीं है, फीस नहीं मांग रहे तो फिर जेन्युइन ही होगा। तो नेवी चिल्ड्रन स्कूल पोरबंदर website Google कर लिया मैंने, जैसे सबसे पहला जो ऑप्शन आया उस पर क्लिक कर लिया, W W W dot N C S Porbandar dot edu dot in पर मैंने क्लिक कर लिया, वेबसाइट ओपन हो जाती है। चलिए वेबसाइट अभी देख लेते हैं। ये हो गई वेबसाइट ओपन, और वेबसाइट पर ही आपको एक सेक्शन मिल जाता है, recruitment सेक्शन। तो ये जो है ना, ये हो गया आपका recruitment सेक्शन।
इस पर आप क्लिक कर लेते हैं एक बार recruitment पे तो करियर विद अस आता है, और जैसे ही करियर विद अस पे आप करते हैं क्लिक तो ये सारी चीज़ें आपको इन्फॉर्मेशन आ जाती हैं, टर्म्स एंड कंडीशंस है, एडवर्टीजमेंट है, फॉर्म है। तो होप पॉइंट्स क्लियर है। सैलरी पार्ट क्लियर नहीं किया हुआ है। अगर आप में से किसी ने काम किया हुआ है गुजरात पोरबंदर नेवी चिल्ड्रन स्कूल में तो आप अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हैं, बाकी कैंडिडेट्स को उससे बेनिफिट मिलेगा। फ्री ऑफ कॉस्ट एप्लीकेशन है, कहीं भी किसी भी तरीके की फीस पेमेंट नहीं करनी है। एक रिटन एग्जाम हो सकता है, नहीं तो directly demo class and interview के लिए रेडी रहें।